हेलो नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है कपिल और स्वागत है आप सभी का 4apki_success में। फ्रेंड्स, आज के इस वीडियो में अभी हम लोग सामान्य अध्ययन के top 25 most important question answer को देखने वाले हैं, जो आपके आगामी सभी प्रतियोगी परीक्षाओं के लिए काफ़ी महत्वपूर्ण होंगे। तो इसलिए आप इस वीडियो को अंत तक जरूर देखिएगा और आप इन 25 क्वेश्चन में कितना सही कर पाते हैं वह स्कोर हमें कमेंट बॉक्स में जरूर बताइएगा। ठीक है, आप इस वीडियो का फ्री PDF फाइल भी डाउनलोड कर सकते हैं, जिसका लिंक इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया हुआ है, या तो फिर आप मेरा टेलीग्राम ग्रुप ज्वाइन करके वहां से भी फ्री में आसानी से इसका PDF फाइल प्राप्त कर सकते हैं। टेलीग्राम ग्रुप ज्वाइन करने का लिंक भी इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया हुआ है। ओके, तो चलिए अब क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। और पहला क्वेश्चन है, कलुमार शिखर किस पर्वत श्रेणी में उच्चतम बिंदु है? तो कलुमार शिखर या कालुम्बे शिखर, जिसे सद्भावना शिखर के रूप में भी जाना जाता है, यह विंध्य पर्वत श्रेणी का सर्वोच्च शिखर है। ठीक है, कलुमार शिखर किस पर्वत श्रेणी में उच्चतम बिंदु है? विंध्य पर्वत श्रेणी का उच्चतम बिंदु है यह। और इसकी ऊंचाई कितनी है कलुमार शिखर की? तो इसकी ऊंचाई 752 मीटर है, 752 मीटर। अगला प्रश्न है, चूने या लाइम का रासायनिक नाम क्या है? तो चूने का रासायनिक नाम क्या है? कैल्शियम हाइड्रोक्साइड इसका नाम है, इसका रासायनिक नाम। और इसका रासायनिक सूत्र क्या होता है कैल्शियम हाइड्रोक्साइड का? तो इसका रासायनिक सूत्र होता है C A O H two, C A O H two होता है। ठीक है, अगला प्रश्न है, टम्बल टर्न शब्द निम्नलिखित में से किस खेल से जुड़ा हुआ है? आंसर है स्विमिंग, तैराकी से। टम्बल टर्न शब्द जो है तैराकी खेल से जुड़ा हुआ है। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन सी नदी दक्षिण गंगा के नाम से प्रसिद्ध है? तो दक्षिण गंगा के नाम से प्रसिद्ध है गोदावरी नदी। गोदावरी नदी को भारत के वृद्ध गंगा भी कहा जाता है। अगला प्रश्न है क्वेश्चन नंबर 5, भारत में संवैधानिक सुधारों पर चर्चा करने के लिए पहला गोलमेज सम्मेलन कहाँ आयोजित किया गया था? देखिए, भारत में संवैधानिक सुधारों पर चर्चा करने के लिए 3 गोलमेज सम्मेलन आयोजित हुआ था। पहला गोलमेज सम्मेलन, पहला, दूसरा और तीसरा, ये तीनों ही गोलमेज सम्मेलन कहाँ पे आयोजित किया गया था? लंदन में आयोजित किया गया था। पहला गोलमेज सम्मेलन किस वर्ष आयोजित हुआ था? तो पहला हुआ था 1930 में, सेकेंड हुआ था 1931 में, 1931 में, और तीसरा गोलमेज सम्मेलन का आयोजन 1932 में हुआ था। ठीक है, और यहाँ से देखिए एग्जाम में क्वेश्चन पूछा जाता है कि महात्मा गांधी एकमात्र किस गोलमेज सम्मेलन में भाग लिए थे? तो वे भाग लिए थे दूसरा गोलमेज सम्मेलन में। ठीक है, 1931 के गोलमेज सम्मेलन में महात्मा गांधी ने भाग लिया था। डॉक्टर भीमराव अंबेडकर तीनों गोलमेज सम्मेलनों में भाग लिए थे। ठीक है, तीनों गोलमेज सम्मेलन के समय इंग्लैंड का प्रधानमंत्री कौन था? तो वह था जेम्स रेमजे मैकडोनाल्ड। अगला प्रश्न है, महात्मा गांधी की माता कौन थे? तो देखिए महात्मा गांधी, इनका जन्म कब हुआ था? इनका जन्म 2 अक्टूबर 2 अक्टूबर अठारह सौ उनहत्तर को हुआ था। ठीक है, महात्मा गांधी का जन्म 2 अक्टूबर अठारह सौ उनहत्तर को हुआ था पोरबंदर में, गुजरात में। इनकी माता का नाम पुतलीबाई था। ठीक है, इनकी माता कौन थी? तो इनकी माता पुतलीबाई थी। इनका पिता का नाम क्या था? महात्मा गांधी के पिता का नाम, इनके पिता का नाम करमचंद गांधी था, इनके पिता का नाम। और महात्मा गांधी की पत्नी का नाम क्या था? तो इनकी पत्नी का नाम कस्तूरबा गांधी नाम था। अगला प्रश्न है, भारत का सबसे बड़ा वनस्पति संग्रहालय कहाँ स्थित है? आंसर है कोलकाता में। भारत का सबसे बड़ा वनस्पति संग्रहालय कहाँ स्थित है? कोलकाता में स्थित है। अगला प्रश्न है, स्वदेश वाहिनी के संस्थापक कौन थे? स्वदेश वाहिनी एक साप्ताहिक समाचार पत्र था, इसके संस्थापक के रामकृष्ण पिल्ले थे। ठीक है, स्वदेश वाहिनी का संपादन कहाँ से किया जाता था? तो इसका संपादन त्रावणकोर से किया जाता था। किसके द्वारा? के रामकृष्ण पिल्ले के द्वारा किया जाता था। अगला प्रश्न है, गुजरात का प्रसिद्ध द्वारकाधीश मंदिर निम्नलिखित में से किस नदी के किनारे स्थित है? तो गुजरात का प्रसिद्ध द्वारकाधीश मंदिर जो है यह गोमती नदी के किनारे स्थित है, यानी इसका आंसर है ऑप्शन डी, गोमती नदी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, 1872 में भारत के वायसराय लॉर्ड मेयो की हत्या कहाँ की गई थी? तो 1872 में भारत के वायसराय लॉर्ड मेयो की हत्या पोर्ट ब्लेयर में की गई थी। लॉर्ड मेयो की हत्या किसने की थी? तो इसकी हत्या शेर अली अफरीदी ने कर दी थी। यह एक अफगानी पठान था। एक बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन यहाँ से, भारत में पहली बार जनगणना कब और किस किस वायसराय के कार्यकाल में हुई थी? तो भारत में पहली बार जनगणना 1872 में हुई थी, 1872 ईस्वी में हुई थी, इसी के कार्यकाल में, लॉर्ड मेयो के कार्यकाल में ही। ठीक है, तो आप इसे जरूर याद रखिएगा। अगला प्रश्न है, मोहिनी अट्टम के नर्तकियों द्वारा चमकीले सुनहरी बॉर्डर से अलंकृत किस रंग की साड़ी को पहना जाता है? मोहिनी अट्टम एक प्रसिद्ध शास्त्रीय नृत्य है, किस राज्य की? तो मोहिनी अट्टम जो है केरल राज्य की एक प्रसिद्ध शास्त्रीय नृत्य है। मोहिनी अट्टम की नर्तकियों द्वारा चमकीले सुनहरे सुनहरी बॉर्डर से अलंकृत सफ़ेद या हल्के सफ़ेद रंग की साड़ी को पहना जाता है, यानी इसका आंसर है ऑप्शन डी। अगला प्रश्न है, ऊष्मा की इकाई निम्नलिखित में से कौन नहीं है? यहाँ पे पूछा जा रहा है कि ऊष्मा की इकाई निम्नलिखित में से कौन नहीं है। ठीक है, तो इसका आंसर है सेंटीग्रेड। सेंटीग्रेड जो है ऊष्मा की इकाई नहीं है, तो ये किसकी इकाई है? सेंटीग्रेड। सेंटीग्रेड तापमान की इकाई है, ठीक है, टेम्परेचर की। बाकी ये तीनों कैलोरी, अर्ग और जूल, ये तीनों जो है ऊष्मा की इकाई है। अगला प्रश्न है, ऊपरी सदन जिसे राज्यसभा भी कहा जाता है की अध्यक्षता निम्नलिखित में से किसके द्वारा निभाया जाता है? आंसर है उपराष्ट्रपति के द्वारा। राज्यसभा राज्यसभा जिसे क्या कहा जाता है? ऊपरी सदन कहा जाता है, ठीक है। राज्यसभा को ऊपरी सदन कहा जाता है। इसकी अध्यक्षता उपराष्ट्रपति के द्वारा निभाया जाता है, यानी राज्यसभा या उच्च सदन का अध्यक्ष कौन होता है? उपराष्ट्रपति होता है। राज्यसभा को उच्च सदन कहा जाता है, तो निम्न सदन किसे कहा जाता है? निम्न सदन कहा जाता है लोकसभा को, ठीक है। निम्न सदन लोकसभा को कहा जाता है। लोकसभा या निम्न सदन की अध्यक्षता कौन करता है? लोकसभा अध्यक्ष करता है, लोकसभा स्पीकर। वर्तमान लोकसभा अध्यक्ष कौन है? ओम बिरला है। और भारत के वर्तमान उपराष्ट्रपति कौन है? एम वेंकैया नायडू हैं। अगला प्रश्न है, भूपेन हजारिका सेतु जिसे ढोला सदिया पुल भी कहा जाता है, असम और किस राज्य को जोड़ता है? तो भूपेन हजारिका सेतु जिसे ढोला सदिया पुल भी कहा जाता है, यह पुल असम और अरुणाचल प्रदेश राज्य को जोड़ता है। भूपेन हजारिका कौन थे? तो ये असम राज्य के प्रसिद्ध गीतकार, संगीतकार और गायक थे। इनका नाम इसलिए इंपॉर्टेंट है क्योंकि इन्हें 2019 का 2019 का भारत रत्न पुरस्कार मिला है, ठीक है। भूपेन हजारिका को 2019 का भारत रत्न पुरस्कार तीन लोगों को दिया गया है, भूपेन हजारिका को, नानाजी देशमुख को और प्रणब मुखर्जी को। भूपेन हजारिका को और नानाजी देशमुख को यह पुरस्कार मरणोपरांत दिया गया है। अगला प्रश्न है, कंप्यूटर की दुनिया में उबंटू क्या है? तो उबंटू जो है ये क्या है? एक open source Linux operating system है, ठीक है। उबंटू एक open source Linux operating system है। अगला प्रश्न है, इंटरनेशनल बैंकिंग लेन देन के संबंध में स्विफ्ट का पूर्ण रूप क्या है? स्विफ्ट का फुल फॉर्म, तो स्विफ्ट कोड, देखिए आपने I F S I F S C code का नाम जरूर सुना होगा या अपनी पासबुक में लिखा हुआ जरूर देखा होगा। I F S C I F S C जिसका फुल फॉर्म होता है इंडियन फाइनेंशियल सिस्टम कोड, जो हर ब्रांच का अलग अलग रहता है और ये बैंकों में नेशनल लेवल पर मनी ट्रांसफ़र और मनी रिसीव के लिए उपयोग किया जाता है। ठीक इसी प्रकार से स्विफ्ट कोड भी इंटरनेशनल ब्रांच या बैंक से मनी ट्रांसफ़र और रिसीव करने के लिए उपयोग किया जाता है। स्विफ्ट कोड की फुल फॉर्म क्या होती है? तो इसकी फुल फॉर्म होती है society for world wide inter bank financial telecommunication, ठीक है। स्विफ्ट कोड की फुल फॉर्म जो है society for world wide inter bank financial telecommunication होता है, ठीक है। तो आप स्विफ्ट कोड और आईएफएससी कोड दोनों का फुल फॉर्म जरूर याद रखिएगा। आईएफएससी का क्या मैंने आपको बताया? Indian financial Indian financial system code, तो ये होता है आईएफएससी का फुल फॉर्म। अगला प्रश्न है, मुंद्रा थर्मल पावर प्लांट किस राज्य में स्थित है? तो मुंद्रा थर्मल पावर प्लांट किस राज्य में स्थित है? तो यह स्थित है गुजरात राज्य में, ठीक है। गुजरात राज्य में स्थित है यह, गुजरात गुजरात में कच्छ जिले के मुंद्रा में स्थित है। अगला प्रश्न है, राष्ट्रीय पोषण संस्थान कहाँ पर स्थित है? तो राष्ट्रीय पोषण संस्थान हैदराबाद में स्थित है। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 18, संविधान के किस संशोधन द्वारा भारत के संविधान में शामिल मौलिक अधिकारों की सूची से सूची में से संपत्ति का अधिकार हटा दिया गया था? आंसर है 44वें संविधान संशोधन के द्वारा। देखिए, मूल संविधान में कुल कितने मौलिक अधिकार थे? 7 मौलिक अधिकार थे, ठीक है। मूल संविधान में कुल 7 मौलिक अधिकार थे, लेकिन 44वें संविधान संशोधन अधिनियम उन्नीस सौ अठहत्तर, उन्नीस सौ अठहत्तर, ठीक है, 44वें संविधान संशोधन अधिनियम 1978 के द्वारा संपत्ति का, संपत्ति का अधिकार जो था, संपत्ति का अधिकार जो कि अनुच्छेद 31 में था, इसको मौलिक अधिकार की सूची से हटाकर इसे संविधान के अनुच्छेद 300 क में रखा गया। 300 क के अंतर्गत कानूनी अधिकार के रूप में रखा गया है। वर्तमान में कुल कितने मौलिक अधिकार हैं? तो वर्तमान में कुल 6 मौलिक अधिकार हैं, ठीक है। अगला प्रश्न है, शास्तामकोटा झील किस राज्य में स्थित है? तो शास्ता शास्तामकोटा झील यह जो है यह केरल राज्य में स्थित है, केरल में। यह झील केरल की सबसे बड़ी ताजे पानी की झील है। इस झील का नाम इसके तट पर स्थित प्राचीन शास्ता मंदिर के नाम पर पड़ा है। नेक्स्ट क्वेश्चन है और इस वीडियो का लास्ट क्वेश्चन, संविधान में ग्राम पंचायतों की स्थापना का उल्लेख किस अनुच्छेद में है? तो देखिए, संविधान में ग्राम पंचायतों की स्थापना या ग्राम पंचायतों की संगठन का उल्लेख किस अनुच्छेद में है? तो यह है अनुच्छेद 40 में, ठीक है। तो फ्रेंड्स, ये थे सामान्य अध्ययन के 20 अति महत्वपूर्ण प्रश्न। अब अंत में आपके लिए क्वेश्चन है, कौन सा हार्मोन लड़ो उड़ो हार्मोन कहलाता है? तो इस क्वेश्चन का सही जवाब आप मुझे कमेंट बॉक्स में दीजिएगा। तो इस वीडियो में इतना ही। अगर ये वीडियो आपको अच्छी लगी हो तो इसे लाइक कीजिएगा तथा ज़्यादा से ज़्यादा शेयर जरूर कीजिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thanks for watching.